नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, क्या आपकी marksheet गुम हो गई है या चोरी हो गई है या किसी प्रकार से आप कहीं पर भूल गए हैं, तो ऐसी कंडीशन में आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो के द्वारा मैं एक ऐसी प्रोसेस लेकर आया हूं जिसमें आप सिर्फ एक आवेदन करेंगे जिसमें आपका marksheet आपके घर पहुंच जाएगी सिर्फ मात्र दस दिन में। तो दोस्तों आवेदन कैसे करेंगे, उसकी प्रोसेस क्या रहेगी, सारी जानकारी इस वीडियो के द्वारा समझते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए मेहमान हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि आने वाली नोटिफिकेशन से आप अपडेट होते रहें। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों, सारी प्रोसेस समझेंगे, लेकिन आपसे एक निवेदन है कि वीडियो को कहीं से भी आप स्किप ना करें, क्योंकि आपने ज़रा सा भी कुछ स्किप कर दिया तो हो सकता है marksheet आपके घर नहीं पहुँचे या फिर आप कुछ गलत एंट्री कर दें उसमें। तो आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं, एक ही वीडियो में सारी प्रोसेसिंग किस प्रकार से की जाती है। दोस्तों हम गूगल के ऊपर जैसे टाइप करते हैं M P B S C dot M P online, ये वेबसाइट रहेगी, जूम करके देख लीजिएगा M P B S C dot M P online. यहाँ पर जैसे आप सामने आएंगे, ये आपके सामने इस प्रकार से डैशबोर्ड दिखने लगेगा। हम सबसे पहले मैं आपको साइट के बारे में पूरी बता देता हूँ। ये वेबसाइट रहेगी आपकी M P B S C dot M P online. इसके बाद में आप काउंटर बेस्ड application ये वाले ऑप्शन में आपको जाना रहेगा, ठीक है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं, यहाँ से जैसे हम क्लिक करते हैं आगे काउंटर बेस्ड application में आने वाले सारे जितने भी ऑप्शन हैं वो आपके सामने दिखने लगेंगे। हमें ध्यान में रखना है पाँच नंबर वाले क्वेश्चन के ऊपर हमें क्लिक करना है, ठीक है। पाँच नंबर का ये आपका वो रहेगा, इसमें रहेगा duplicate correction marksheet, migration certificate, application entry form, pay unpaid, duplicate slip, duplicate या करेक्शन application स्टेटस, अपलोड किसी कारण से अगर नहीं हो पा रहा है, री वेरिफिकेशन केस है, तो इस वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे, ठीक है। इसके बाद में हम आगे बढ़ते हैं, ये वाले ऑप्शन जो सेकंड वाला है हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे, application एंट्री फॉर्म, ठीक है। जैसे हम क्लिक करते हैं यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार की डिटेल डलेगी। अब इसमें दसवीं बारहवीं जो भी है आपका आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। हमने यहाँ पर बारहवीं सिलेक्ट किया है, उसके बाद में यहाँ मेन एग्ज़ाम किया, ठीक है। यहाँ पर सप्लीमेंट्री वाला जो कैंडिडेट मेरे पास सप्ली वाला था, इसलिए यहाँ पर आपके सामने सारे ऑप्शन दिखने लगेंगे। हमने duplicate marksheet के ऊपर क्लिक किया। duplicate marksheet के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको जो सन जो है marksheet का वो सिलेक्ट करना है। यहाँ पर रोल नंबर डालना है। रोल नंबर डालने के बाद कैप्चा डालने के बाद आप देखिए पूरी डिटेल आपके सामने खुलने लगेगी। अब यहाँ पर आपको विशेष करके ध्यान देना रहेगा, पहचान पत्र में क्या लगाना आपको यहाँ पर स्पष्ट रूप में लिखा है कि आधार कार्ड को अपलोड ना करें, ये गलती बिल्कुल भी ना करें आप, है ना, नहीं तो फॉर्म रिजेक्ट होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। इसके बाद में आपका जो कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स अपलोड होने का है, यहाँ पर वोटर आईडी, पैन कार्ड, इसके बाद driving licence, birth certificate, affidavit, इसके बाद पासपोर्ट या राशन कार्ड, इनमें से कोई सा आप लगा सकते हो। जैसे मैं कैंडिडेट का लगा रहा हूँ ड्राइविंग लाइसेंस। अब ड्राइविंग लाइसेंस जो भी है उस ड्राइविंग लाइसेंस का आपको नंबर यहाँ पर आपको टाइप करना रहेगा और यहाँ पर 200 के बी से कम वाली साइज़ में आपको अपलोड करना रहेगा। यहाँ पर आपका नाम जो है गांव का नाम हो गया, एड्रेस में आपको फिल करना रहेगा, पत्र व्यवहार की जो व्यवहार कहाँ पर आपको बुलवाना है, ठीक है। यहाँ गांव का नाम, यहाँ पर आपको पोस्ट ऑफिस का ज़रूर नाम लिखिएगा, इसे मिस बिल्कुल ना करें, नहीं तो प्रॉब्लम आएगी। इसके बाद स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, इसके बाद में आपका पिन कोड, ठीक है। ये कम्प्लीटली आपको व्यवस्थित डालना है, नहीं तो आपका जो marksheet है वो पते पर नहीं पहुंच पाएगी। यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर और जीमेल आईडी अगर हो तो ठीक है, नहीं तो कंपलसरी नहीं है। कंफर्मेशन घोषणा के ऊपर आप जैसे क्लिक करने के बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने डिटेल्स खुलने लगेगी। अब देखिए मैं आपको पूरा फिल करके दिखाता हूँ किस प्रकार से क्या होगा। यहाँ पर हमने लिया है, जैसे ड्राइविंग लाइसेंस हमने सेलेक्ट किया था, ठीक है। ड्राइविंग लाइसेंस को हमें यहाँ पर अपलोड करना रहेगा। जैसे कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स को हमें लगाना है, जैसे हो गया voter ID, PAN card, driving licence, इसके बाद में बर्थ सर्टिफिकेट, एफिडेविट सर्टिफिकेट, जो भी कुछ है, पासपोर्ट वगैरह, राशन कार्ड, इनमें से जो भी कुछ हो तो आपको जो भी लेना है वो आपको यहाँ पर लगाना रहेगा। जैसे मैंने लिया इसमें ड्राइविंग लाइसेंस मैं सेलेक्ट करूँगा, ठीक है। इसके बाद में जो ड्राइविंग लाइसेंस रहेगा उसका जो आपके पास नंबर लिखा हुआ रहता है वो आपको यहाँ पर डालना रहेगा, ठीक है। जैसे ड्राइविंग लाइसेंस है, यहाँ पर लिखा हुआ है एम पी सैंतीस और ये आगे के जो भी नंबर है, इन सबको ऐसा कैसे एज it is आपको कॉपी करना है किसी और चीज़ पे, या नहीं करना चाहें तो आप इसे डायरेक्टली पेस्ट कर यहाँ पर टाइप करना है। टाइप करने के बाद देखिए जो, जो हमने ड्राइविंग लाइसेंस लगाया है ये 200 के बी से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए, ठीक है। इसे हमें वापस से हमें अपलोड करना रहेगा, जहाँ पर भी हमारे पास सेव है उस कॉपी को हमें वापस से अपलोड करना रहेगा। यहाँ जैसे अपडेट ऑप्शन में जाते हैं, कहाँ पर रखा गया उस फाइल को आपको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद जैसे यहाँ पर लिखा हुआ भी है कि 200 के बी से ज़्यादा आपका जो है सर्टिफिकेट जो अपलोड कर रहे हैं वो नहीं होना चाहिए। अब हम समझते हैं पत्र व्यवहार। जो पत्र व्यवहार क्या क्या रहेगा, आपको कहाँ पर क्या डालना है। यहाँ पर मकान नंबर डालना रहेगा आपको, ठीक है। यहाँ पर आपको जो है आपका गांव का नाम डालना रहेगा। अगर आप सिटी में रहते हो तो कॉलोनी का नाम डाल सकते हो, ठीक है। ये हो गया आपका फर्स्ट स्टेप। इसके बाद सेकंड में आपको पोस्ट ऑफिस का नाम ज़रूर लिखना है, क्योंकि पोस्ट ऑफिस अगर नहीं लिखेंगे आप तो आपकी जो है पोस्ट आपके सही से पहुंच नहीं पाएगी, ठीक। इसके बाद में अगला रहेगा स्टेट, आपको सेलेक्ट करना रहेगा। अगर पोस्ट पूरा नहीं आ रहा है तो आप आगे पोस्ट को पोस्ट लिखने की ज़रूरत नहीं रहेगी, वहाँ पर डायरेक्टली टाइप कर दीजिए, ठीक है। यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, यहाँ पिन कोड आपको डालना रहेगा। पिन कोड आप सही से डालिएगा, अदरवाइज़ आपकी जो marksheet है वो आपके घर पर नहीं पहुँच पाएगी। यहाँ मोबाइल नंबर आपको सही से डालना रहेगा, क्योंकि मोबाइल नंबर पर ही आपका कोड आता है, तभी आपका फॉर्म वेरीफाई हो पाएगा, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर आगे जीमेल आईडी आपको टाइप करना रहेगा। जीमेल आईडी अगर आपके पास है तो डालिए, नहीं है तो कोई बात नहीं, कंपलसरी नहीं है। सिर्फ आपको मेल अलर्ट करने के लिए आपको कंपलसरी नहीं रहता, वो डलवाते हैं। आपके पास है तो डाल सकते हो, अदरवाइज़ कोई बात नहीं। सबमिट के ऊपर जैसे हम क्लिक करते हैं कुछ इस प्रकार की डिटेल आपके सामने दिखने लगेगी। ये पेज होकर के पूरी डिटेल आ चुकी है।
यहाँ पर जैसे हम इसके ऊपर जनरेट ओटीपी के ऊपर क्लिक करते हैं, एक मैसेज आपके पास मोबाइल पे आएगा, उसमें एप्लीकेशन नंबर भी आएगा और आपके पास ओटीपी भी आएगा। ठीक है, जैसे यहाँ ओटीपी हमारे पास आया है, ओटीपी हम सबमिट करेंगे। ओटीपी सबमिट करने के बाद प्रोसेस टू पेमेंट करना रहेगा। अब प्रोसेस टू पेमेंट देखिए दोस्तों, मैं आपको ऐसा दिखा रहा हूँ क्योंकि मेरे पास पेमेंट, मैंने वॉलेट में मेरे पास पेमेंट नहीं रखा है, उसके बावजूद मैं आपको ऐसा प्रोसेस दिखा रहा हूँ कि अगर आप गलती से पेमेंट करने जा रहे हो, आपका पेमेंट अगर विफल हो जाता है तो आप क्या करोगे उस कंडीशन में। मेरे पास अभी मैंने पेमेंट नहीं रखा वॉलेट में और मैं पेमेंट करके दिखा रहा हूँ आपको। देख देखिए यहाँ पर मैंने जैसे एम पी ऑनलाइन से कर रहा हूँ, मेरे पास कियोस्क है, ठीक है, तो अगर आप चाहें तो आप किसी भी उससे कर सकते हो, जैसे यूपीआई वगैरह का ऐसे भी। अब यहाँ पर ये आपका ट्रांजेक्शन फेल हो गया। अब वापस से हमें फिर से उसी नंबर पर बिना मेहनत करे वापस से हमें उसी एप्लीकेशन नंबर पर कैसे करेंगे, तो डैशबोर्ड पर जाते हैं। जैसे हम डैशबोर्ड पर जाएंगे, ये वापस से हमारे पास सामने काउंटर बेस एप्लीकेशन आएगा। यहाँ पर पे अनपेड वाला ऑप्शन एक आपके सामने दिखने लगेगा। ठीक है, ये आ गया आपको पे अनपेड वाला option, pay unpaid duplicate slip, इसके ऊपर आपको क्लिक करना रहेगा। यहाँ पर वो एप्लीकेशन नंबर डालेंगे जो आपके मोबाइल में आया है, ठीक है, उसे यहाँ पर आपको इंटर करना रहेगा। इसके बाद कैप्चा नंबर डालने के बाद आप इसे जैसे सर्च करेंगे, जैसा फॉर्म आपने भरा था वैसा फॉर्म आपके सामने वापस से खुलने लगेगा। तो दोस्तों इसके बाद जैसे हम सर्च करेंगे, आगे आ जाएगा आपका फॉर्म वैसा का वैसे आपके सामने खुलने लगेगा। अब इसे आप पेमेंट कर सकते हो, क्योंकि ये प्रोसेस मैंने दोबारा इसलिए दिखाई है ताकि आपको किसी प्रकार की कोई समस्या ना हो। यहाँ पर हम वापस से हम ओटीपी डालेंगे। अब देखिए ये आपका जो है फॉर्म हो चुका है, प्रोसेस टू पेमेंट कंप्लीट हो चुकी है। तो इसे आप सेव करके रख लीजिएगा ताकि आगे कभी भी किसी प्रकार से आपको चेक करना पड़े तो प्रॉब्लम क्रिएट ना हो। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि आने वाली नोटिफिकेशन से आप अपडेट होते रहें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।